हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ साहील और आप देख रहे हैं Music for God तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या chords जो है वो music में जरूरी है क्या बीना chords के music को हम play कर सकते हैं तो इन topics के उपर दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तो इस वीडियो को दोस्तो आप एंट तक जरूर देखिए और चलिए इस वीडियो को अब हम start करते हैं तो दोस्तो chords जो है वो music का बहुत ही important part है क्योंकि chords जो है वो music को बहुत ही attractive बनाता है दोस्तो यदि हम बीण chords के music को सुनते है तो वो कही न कहीं अधूरा लगता है तो बीण chords के जो music है वो incomplete रहता है तो आएए दोस्तो अभी हम कुछ practicals करके देखते हैं एक बर हम music को बीण chords के साथ प्ले करके देखेंगे एंड उसके बाद हम music को chords के साथ play करके देखेंगे एंड दोनों को हम compare करेंगे कि music जो है वो किस में best लगता है तो चलिए दोस्तो हम पहले बिना chords के music को play करके देखते हैं तो ये music दोस्तो अभी मैंने without chords अभी play किया अब दोस्तो अब इसी music को मैं chords के साथ play करता हूँ तो ये दोस्तो अभी मैंने music को chords के साथ play किया दोस्तो आप इन दोनों music को जब आप compare करेंगे तो आप देखेंगे दोस्तो कि जो chords के साथ जब मैंने music play किया तो वो सुनने में बहुत ही अच्छा लगा लेकिन जब मैंने बीना chords के music को play किया सुनने में कहीं न कहीं incomplete लगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि chords music में कितना important है और एक question और रहे गया तो दोस्तों कि क्या हम बीना chords के music को play कर सकते हैं तो इसका answer है दोस्तों हाँ आप बीना chords के music को keyboard में play कर तो सकते हैं लेकिन बीना chords के जब आप music को play करें क्योंकि chords जो दोस्तों वो music को बहुत ही attractive बनाता है तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों मैं आशा करते हूँ कि आप को इवीडियो पसंदा होगा दोस्तों यदि आप को वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेय कीजिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू